स्टूडेंट्स, आज हम अपना फर्स्ट चैप्टर करेंगे tale of two birds of your book supplementary reader a pact with the sun of class six. So let's start the chapter. So इस चैप्टर में हम दो बर्ड्स की स्टोरी पढ़ेंगे, जिसमें क्या होता है कि एक बार उन्होंने बोला है कि एक बर्ड रहता था अपने दो न्यू बॉर्न बेबी बेबीज़ के साथ फॉरेस्ट में। जो उनका घोंसला था वो बहुत ही लंबे और छायादार पेड़ के ऊपर था और जो उनकी मदर बर्ड थी, मतलब एक मदर बर्ड थी, दो न्यू बॉर्न बेबीज़ थे। तो जो मदर बर्ड थी वो न्यू बॉर्न बेबीज़ का दिन रात ध्यान रखती थी। और एक दिन क्या हुआ कि बहुत ज़्यादा बड़ा तूफान आ गया और देर वाज थंडर। थंडर मतलब बहुत ही लाउड नॉइस, क्लाउड्स की बहुत आवाज़ आना वो, और लाइटनिंग भी होनी शुरू हो गई स्काई में, और जो रेन बारिश भी आ गई, और बहुत तेज़ हवा की वजह से क्या हुआ कि बहुत सारे पेड़ जो थे वो नीचे गिर गए और उसी में उनका पेड़ भी नीचे गिर गया और जो नेस्ट था वो भी गिर गया। उसमें जो उनकी मदर बर्ड थी वो मारी गई। फॉर्चुनेटली किस्मती से जो बेबी बर्ड्स थे वो दोनों बच गए, लेकिन तेज़ हवा के कारण वो दोनों अलग अलग दिशाओं में चले गए। और एक जो था वो गुफा के पास आ गया जहाँ पे चोरों की गैंग रहती थी, और दूसरा जो था ऋषि के आश्रम में आकर रह पड़ा। सो, बहुत दिन बीतते गए और जो बेबी जो बेबी बर्ड्स थे वो बिग बर्ड्स बन गए। एक दिन जो था वो रा, राजा जो था कंट्री का, वो शिकार खेलने के लिए फॉरेस्ट में आया। उसने क्या देखा कि एक हिरन को देखा और उसका वो पीछा करता गया। वो इतना पीछा करता गया कि वो फॉरेस्ट के बहुत ही अंदर चला गया और जो राजा था वो गुम गया। वो अपना रास्ता भूल गया और उसे ये भी नहीं पता था कि वो है है कहाँ। सो वो बहुत समय तक पीछा करता रहा और फॉरेस्ट की दूसरी साइड तक चला गया। अब वो बहुत थक गया था, सो वो हॉर्स से उतरकर एक ट्री के नीचे बैठ गया और एक सडनली एक आवाज़ आई, अचानक एक आवाज़ आई, क्विक हरी अप, जल्दी करो जल्दी करो, कोई पेड़ के नीचे बैठा है, आओ और उसके जो ज्वेल्स हैं, जो उसने ज्वेलरी पहनी हुई है वो उसे उतारो और उसका हॉर्स भी ले जाओ, जल्दी करो कहीं वो चला ना जाए। जो राजा था वो बहुत ही हैरान हो गया और उसने जब ऊपर देखा तो ऊपर क्या होता है, एक बड़ा सा बड़ा सा ब्राउन बर्ड बैठा होता है।
On he also heard faint noises issuing from the cave और केव से उसे बहुत सारी आवाज़ें आ रही थी। He quickly got on to his horse and rode away as fast as he could. वो जल्दी से हॉर्स पर बैठा और वो जल्दी से भाग कर आ गया। सो, फिर क्या हुआ? उसने एक आश्रम को देखा। वो एक ऋषि का आश्रम था। वो उसने अपने घोड़े को ट्री से बांधा और वो ट्री की शेड के नीचे बैठ गया। सडनली उसे एक बहुत ही sweet gentle gentle means sweet voice मतलब बहुत ही प्यार वाली मीठी आवाज़ उसे सुनाई देती है। वो क्या कहती है? Welcome to the ashram sir आपका आश्रम में स्वागत है। आप अंदर आइए और रेस्ट कीजिए। जो ऋषि हैं वो जल्द ही वापस आ जाएँगे। और वहाँ पे आपके लिए एक ठंडा पानी पड़ा है पॉट में, घड़े में। प्लीज़ अपने आप को कंफर्टेबल रखिए। जो किंग है वो जब उसने ऊपर देखा तो उसी पेड़ पे उसने एक और बिग ब्राउन बर्ड देखा और वो फिर हैरान रह गया कि ये दोनों बर्ड्स तो सेम ही दिखते हैं। और उसने ज़ोर से कहा। सो, बर्ड ने क्या आंसर किया कि आप सही कह रहे हो सर वो मेरा ब्रदर ही है लेकिन उसका उसके फ्रेंड जो है वो अब चोर बन चुके हैं रॉबर्स बन चुके हैं। He now takes talks as they do जैसे चोर बातें करते हैं वैसे ही वो वो भी बोलता है अब। Just then the rishi enter the ashram. उसके बाद क्या हुआ कि ऋषि जो है वो भी आश्रम में एंटर करता है। तो ऋषि क्या कहता है? Welcome sir आपका स्वागत है। अंदर आइए और अपन अपना ही घर समझिए। आप थके हुए लग रहे हैं, आप रेस्ट कीजिए कुछ समय के लिए, then हम खाना खाएँगे। तो जो किंग है वो ऋषि से कहता पूछता है कि ये दो बर्ड्स की स्टोरी क्या है और ये दोनों अलग अलग बिहेव कर रहे हैं। उसने ये भी कहा कि जो फॉरेस्ट है ये surprises is full of surprises मतलब ये हैरानीजनक फॉरेस्ट है। सो, जो होली मैन मतलब कि जो ऋषि है उसने स्माइल किया और कहा कि after all one is known by the company one keeps. हम किसी को उसकी कंपनी से उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे कि वो बर्ड जो कि रॉबर्स के पास चला गया था तो वो रॉबर्स की तरह ही बातें करता है और एक ये है जो आश्रम में आ जा आ गया है जैसे आपने उसने आपसे बात की आपका welcome किया ये वैसे बोलता है।
नाउ उसने बोला कि आपका स्वागत है। वो आश्रम के लोगों का स्वागत करता है और आओ अब अंदर चलिए और रेस्ट कीजिए। I will tell you more about this place and these birds. मैं आपको और भी बताऊंगा इस प्लेस के बारे में बारे में और इस uh, इन बर्ड्स के बारे में। तो ये था आपका चैप्टर। हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर डेफिनेटली वीडियो बनाऊंगी। So thank you for the cooperation.